जय हिंद दोस्तों, स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे bsc final year result 2022 के बारे में बात करने वाले हैं। आखिरकार क्या लफड़ा है और कब आएगा परिणाम, कंप्लीट डिटेल से बात करेंगे। और फ्रेंड मैं काफ़ी दिनों से जो है यहाँ पर वीडियो नहीं डाल रहा था, तो सबसे ज़्यादा जो कमेंट थे कि सर रिजल्ट कब तक आ सकता है फाइनल ईयर का, इसके बारे में जो है काफ़ी ज़्यादा कमेंट यहाँ पर देखने को मिले हैं, ठीक है। इसके अलावा अदर और कमेंट मिले हैं, ठीक है। अगर आप पूरा वीडियो देखेंगे तो वो कमेंट भी आपके लिए बहुत ही जो है फ़ायदेमंद होने वाला है, आपके सभी डाउट वहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। तो वीडियो को पूरा देखना है, ठीक है। लास्ट में बात करेंगे रिजल्ट के बारे में भी, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखना है ताकि आपके जो भी डाउट हैं वो सभी क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। बाकी आपको फिर यहाँ पर कोई क्वेश्चन पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसलिए वीडियो को मैं बार बार बोल रहा हूँ पूरा देखना है, ठीक है। और चैनल पहली बार आज Subscribe कर लेना, क्योंकि आप रिजल्ट से संबंधित सभी जानकारी अपलोड होती है और जब भी रिजल्ट आएगा यहाँ पर लाइव रिजल्ट चेक किया जाएगा, तो आप Subscribe करके प्लीज़ रख लीजिए और पहले अप, अप जो है अपडेट आपको दे देंगे। और टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन पे प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिएगा, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा और इम्पोर्टेंट वीडियो के लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, डिस्क्रिप्शन चेक करना ना भूलिएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। यहाँ पर काफ़ी सारे कमेंट आए हैं, तो सभी कमेंट यहाँ पर हमने लिया है जो इम्पोर्टेंट यहाँ पर हमें हमें लगता है, ठीक है। आपके यहाँ पर सभी डाउट भी क्लियर हो जाएंगे, रिजल्ट के बारे में भी आगे बात करने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पर सात दिन पहले कमेंट आया था, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, सर मेरे बॉटनी में बेक थी और बेक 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 पेपर नहीं दिया, क्या सर मुझे बीएससी रिपीट करनी होगी सर, प्लीज़ रिप्लाई। तो आपको बीएससी रिपीट करनी नहीं होगी, आप बेक पेपर फिर से भी दे सकते हैं, ठीक है। तो आप बीएससी रिपीट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप बीएससी का जो है ये बॉटनी का पेपर फिर से दे सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पर देख लेते हैं, खटाखट यहाँ पर प्रश्न देख लेते हैं। और यहाँ पर फ्रेंड हमारे चैनल पर अपलोड है कि बीएससी में कितने नंबर पे पास होते हैं, ठीक है। ये वीडियो भी आप देख सकते हैं, बीएससी में Passing Marks कितने लाते हैं जब पास होते हैं, फेल होते हैं, ये इसकी वीडियो भी बन चुकी है, तो आप देख सकते हैं हमारे चैनल पर जाके, ठीक है। तो यहाँ पर एमडी एमडी खान जी का यहाँ पर कमेंट आया था तेरह दिन पहले, ठीक है। bsc 3rd year का केमिस्ट्री के सेकंड पेपर में फेल हूँ, क्या करूँ सर, एमजी केवीपी यूनिवर्सिटी से, ठीक है। तो ये भाई केमिस्ट्री में फेल हो, हो चुके हैं सेकंड पेपर में, मतलब फेल हो चुके हैं, शायद ये रिजल्ट आ गया है, ठीक है। अगर आप एक सब्जेक्ट में अगर फेल हुए हैं तो आपको जो है यहाँ पर सप्लीमेंट्री आ जाएगी, ठीक है। अगर आप एक इसमें फेल हैं तो सप्लीमेंट्री आपको यहाँ पर आ जाएगी, आप डायरेक्ट फेल नहीं होंगे, ठीक है। तो आपको यहाँ पर केमिस्ट्री पर सप्लीमेंट्री आएगी, ठीक है। वीडियो अगर आप पूरे ध्यान से देखा होगा ये ऊपर का वीडियो, तो आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा एमडी खान जी। अगर आप यहाँ पर वीडियो देख रहे हैं तो आपका डाउट क्लियर हुआ या नहीं हुआ कमेंट करके यहाँ पर वीडियो पर बता दीजिएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर अगला कमेंट यहाँ पर देख लेते हैं।
अगला कमेंट यहाँ पर निशा राजपूत जी का यहाँ पर आया हुआ है, अगर दो सब्जेक्ट में Passing Marks ना आए तो सप्लीमेंट्री आएगी या फिर फेल हो जाएंगे। अगर दो सब्जेक्ट में, अगर एक सब्जेक्ट में आपके अच्छे खासे अंक आ जाते हैं और दो सब्जेक्ट में Passing Marks नहीं आते, मतलब आपके तीनों सब्जेक्ट मिला के जो है यहाँ पर Passing Marks लाना है, ठीक है। दो इसमें कम आते हैं, एक इसमें अच्छे खासे अंक आ जाते हैं तो आप पास हो जाएंगे। निशा जी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो आपका डाउट क्लियर हुआ या नहीं हुआ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, या तो आप हमें टेलीग्राम ग्रुप में मैसेज कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर अगला कमेंट भी यहाँ पर देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर मुकेश, मुकेश भाई का यहाँ पर कमेंट आया था तो अभी, जय हो सर, आप महान हैं, आप भगवान हैं। तो भाई ऐसी कोई बात नहीं है, आपकी जो है आप जैसा भी कमेंट करेंगे उस टॉपिक पर हम यहाँ पर वीडियो बनाकर ला देंगे, ठीक है। इसमें भगवान ऐसे महान की कोई बात नहीं है, but thank you so much, ठीक है। आप हमारी वीडियो देखते हैं इसके लिए काफ़ी अच्छा लगता है, आप जो है हमें कमेंट करके जो है मोटिवेशन टाइप देते हैं और हमें जो है इच्छा होती है और इच्छा होती है वीडियो बनाने की, ठीक है। तो आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा सभी प्लीज़, और लाइक भी कर दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर, यहाँ पर संजना जी का जो है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर कमेंट आ रहा था कि वीडियो बनाओ वीडियो बनाओ करके। डिग्री में फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के मार्क्स किस तरीके से तरीके से प्लस किए जाते हैं, प्रतिशत कैसे बनता है। तो यहाँ पर फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर का मेरे हिसाब से कोई रोल यहाँ पर नहीं है, ठीक है। आप जो से यानी किसी भी ईयर पे हैं, ठीक है, मान लो फर्स्ट ईयर में है तो आप फर्स्ट ईयर में जो जितने पेपर देंगे उसके हिसाब से आपका रिजल्ट यहाँ पर तैयार होगा, ठीक है। कि आप जैसे सेकेंड ईयर में है तो फर्स्ट ईयर का कुछ जुड़ेगा ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। सेकेंड ईयर में है तो सेकेंड ईयर में आप जितने पेपर वगैरह देंगे, सीसी सब चीज़ प्रैक्टिकल वगैरह, इसी के मार्क्स के हिसाब से आपका जो है यहाँ पर रिजल्ट वगैरह तैयार होता है, ठीक है। संजना जी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इनका कमेंट आ रहा था, इस पर भी वीडियो बनाओ। अगर आपका फिर भी डाउट क्लियर नहीं होता तो आप हमें टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर प्रश्न आ रहा था डिग्री कैसी बनती है और कब मिलती है, ठीक है। अगर आपको आपका डाउट क्लियर नहीं हुआ तो, तो आप हमें टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हैं या इंस्टाग्राम पे, ठीक है। यहाँ पर अगला प्रश्न यहाँ पर ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर राजेंद्र भाई का यहाँ पर कमेंट आया था छः दिन पहले, ठीक है, कि सर अगर पेपर चौवालीस मार्क्स का हो तो कितने नंबर वाले पास होते हैं। तो भाई चौवालीस मार्क्स का पेपर कैसे होगा भाई, किस सब्जेक्ट का, ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ताकि हम वीडियो ला सके, या तो आप हमें पर्सनल टेलीग्राम ग्रुप में पूछ सकते हैं, ठीक है। टेलीग्राम पे मैसेज कर दीजिएगा, आपकी ये जो डाउट है ये क्लियर कर देंगे, ठीक है। तो आप टेलीग्राम पे प्लीज़ मैसेज कर दीजिएगा, ठीक है। तो आपको आप वहाँ पर पूरा बता देंगे, ठीक है। यहाँ पर पूरा समझ में नहीं आएगा भाई, सब्जेक्ट सब्जेक्ट भी तो पता करना पड़ेगा, कौन सा चौवालीस मार्क्स के हैं, कितने पेपर हुए हैं, ये सब पता करना पड़ेगा राजेंद्र जी, ठीक है। अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ टेलीग्राम पर मैसेज कर दीजिएगा, वहाँ पे कंप्लीट डिटेल से बता देंगे, आप कॉल कॉल भी लगा सकते हैं हमें, ठीक है। चलिए यहाँ पर अगला प्रश्न है, यहाँ पर काफ़ी बड़ा सा प्रश्न यहाँ पर आया है जो कि एक दिन पहले आया था। सर जैसे मैं बीएससी मैथ्स से कर रहा हूँ और सर मेरे मैथ्स के तीन पेपर होते हैं, तो सर मैं दो पेपर में Passing Marks से ऊपर नंबर लेकर आया हूँ और एक पेपर में पाँच या सात हैं, लेकिन sir total average passing marks से ऊपर हैं, तो सर मैं बीएससी में पास हूँ या फेल हूँ या फिर मेरी बा नहीं बाइक यहाँ पर लिखा है जो कि बैक लग जाएगी, प्लीज़ सर मेरे डाउट क्लियर कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर भाई आपके अगर दो सब्जेक्ट में अच्छे खासे अंक हैं, ठीक है, Passing Marks यहाँ पर आ जाते हैं दो सब्जेक्ट में, तो आ, और एक पेपर आपका अच्छा नहीं भी जाता, बहुत यानी कि पेपर अच्छा नहीं जाता, Passing Marks नहीं आते, तो आप आराम से पास हो जाएंगे। दो सब्जेक्ट में आपके अच्छे खासे अंक आए हैं, तीसरा सब्जेक्ट में अच्छे खासे जो तीसरा पेपर है उस पर अच्छे खासे मार्क्स नहीं आए तो आप आराम से पास हो जाएंगे, ठीक है। दो में अच्छे आए हैं तो ठीक है। यहाँ पर Passing Marks बस मांगता है, ठीक है, सभी में पास होना ज़रूरी नहीं है, ठीक है। रंजीत भाई अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो आपका डाउट क्लियर हुआ या नहीं हुआ कमेंट करके बताइएगा। बाकी आप टेलीग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं अगर आपका फिर भी डाउट क्लियर नहीं होता तो। चलिए अग, अगला प्रश्न यहाँ पर देख लेते हैं। यहाँ पर अगला M C M C B U Chhatarpur में भी ऐसा होता है, प्लीज़ रिप्लाई। तो भाई ये सभी यूनिवर्सिटी के लिए, ठीक है। यहाँ पर जो वीडियो था क्या B A B S C B com back कब लगती है, ठीक है, हमने यहाँ पर बैक कब लगती है, फेल कब होते हैं, ग्रेस कब लगती है, इसके बारे में कंप्लीट डिटेल से वीडियो बनाया है कि सप्लीमेंट्री के पेपर कब होते हैं और कब आती है सप्लीमेंट्री, इसके बारे में कंप्लीट डिटेल डिटेल से यहाँ पर वीडियो बना है, ठीक है। तो ये एमपी के सभी यूनिवर्सिटी के लिए जो है लागू है, ठीक है। विवेक भाई अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो आपका डाउट क्लियर हुआ होगा तो अच्छी बात है, ठीक है। तो ये सभी यूनिवर्सिटी के लिए, तो आपकी यूनिवर्सिटी में भी लागू होगा, ठीक है। M C B U Chhatarpur चूँकि ये भी एमपी में आता है तो आपके इसमें भी यह लागू होगा, ठीक है।
और चलिए यहाँ पर अगला प्रश्न यहाँ पर आ जाता है, चूँकि काफ़ी ज़्यादा पूछे जाने वाला प्रश्न कि रिजल्ट कब आएगा। यहाँ पर राज जी का हमने यहाँ पर कमेंट लिए, चूँकि काफ़ी ज़्यादा कमेंट थे तो यहाँ पर सभी कमेंट को दिखाने से रहे, तो कोई एक कमेंट यहाँ पर हमने ले लिया है कि सर रिजल्ट कब तक आ सकता है फाइनल ईयर का। तो भाई रिजल्ट जो है लास्ट जुलाई या तो आपका जो है फर्स्ट अगस्त भी हो सकता है, ठीक है। तो आपका लास्ट जुलाई या फर्स्ट अगस्त भी हो सकता है रिजल्ट में, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर अभी भी जो है काफ़ी यूनिवर्सिटी में जो है यहाँ पर यूनिवर्सिटी नहीं काफ़ी काफ़ी कॉलेज में जो है यहाँ पर प्रैक्टिकल पेपर अभी हुए नहीं है, ठीक है। इसके वजह से जो है रिज़ल्ट अभी काफ़ी लेट हो सकता है और कुछ बच्चों ने हंगामा वगैरह भी कर दिया था, इसके वजह से जो है रिज़ल्ट लेट आएगा, ठीक है। बाकी रिज़ल्ट जब भी आएगा और जब भी इन्फॉर्मेशन मिलेगी तो इस चैनल के माध्यम से हम आपको इन्फॉर्मेशन दे देंगे। बाकी आ, हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी है, प्लीज़ ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। और Subscribe कर लीजिएगा चैनल को, क्योंकि यहाँ पर जब भी रिज़ल्ट की रिज़ल्ट आएगा live channel sorry live result check करेंगे, इसलिए Subscribe करके रख लेना है। और वीडियो को लाइक कर दीजिए और कोई क्वेश्चन है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और बाकी मिलते हैं अगली वीडियो पर। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।